एडवांटेजेस पढ़ लिया, अभी आते हैं हम लोग डिसएडवांटेजेस पर। शिवम गुप्ता बार बार मैसेज करने से जवाब नहीं मिलेगा, मैं बता चुका हूं, स्टार्टिंग का वीडियो आप देख लीजिएगा प्लीज। डिसएडवांटेज, डीमेरिट, डिसएडवांटेज और डीमेरिट। चलो भाई देख लो डिसएडवांटेज क्या होते हैं इक्विटी शेयर्स के, ये भी हमें पढ़ना है कंपनी पॉइंट ऑफ व्यू से और पढ़ना है इन्वेस्टर पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर तुमने प्रेफरेंस शेयर्स, इक्विटी शेयर्स ढंग से पढ़ लिया तो कम से कम तीन से चार क्वेश्चन निकाल दोगे पेपर में। ढंग से, ढंग से मतलब क्या, जितना पढ़ा रहा हूं उतना ही रिकॉल कर ले गए तो तीन से चार क्वेश्चन तुमको यहां से निकलता हुआ दिख रहा होगा कल के पेपर में। तो कंपनी पॉइंट ऑफ व्यू से जरा समझते हैं डिसएडवांटेज क्या होता है। सबसे पहला manipulation of control. Manipulation of control, इसका मतलब क्या हो गया? मैनिपुलेशन ऑफ कंट्रोल का मतलब हो गया क्योंकि इक्विटी शेयर्स के पास होते हैं वोटिंग राइट्स। Let's say अगर मैंने कंपनी स्टार्ट की ओबीजी लिमिटेड कंपनी और मैंने बहुत सारे इक्विटी शेयर्स इशू कर दिए, मैंने ला-, मन-, 65% इक्विटी शेयर्स इशू कर दिए और उन्होंने मुझे ही डायरेक्टरशिप से हटा दिया, ठीक है ना, तो क्या हो जाएगा, ये क्या हो गया, मैनिपुलेशन ऑफ कंट्रोल। मान लेते हैं शिव ने अकेले मेरी कंपनी के पैंसठ परसेंट, अ, शेयर्स खरीद लिए, तो आज से डायरेक्टर शिव हो जाएगा, SHUBHAM JAGDISH नहीं। बात समझ में आई? तो ये होता है मैनिपुलेशन ऑफ कंट्रोल, जिसे बोलते नहीं आप, आपने किसी कंपनी का एक्विजिशन कर लिया तो इसे बोलते हैं। ये सबसे बड़ा डेंजर होता है किसी भी कंपनी के लिए कि कंपनी स्टार्ट मैंने की, खरीद किसी और ने लिया, ले भैया हम कहां जाएं, हम क्या करें। बात समझ में आ रही है? आनंद प्रकाश वीडियो मत देखिए, इतना लंबा सिलेबस है, भगाए नहीं तो क्या करें, रोक के रखें, अगले साल खत्म कराएं, धीरे धीरे पढ़ाया है, पूरी प्लेलिस्ट बनाई है, जाके देख लो, लाइव क्लासेस है, जल्दी पढ़ने की आदत डालनी पड़ेगी। अगर बेटा कैपिटल प्रॉफिट होगा इंदु, उस पर टैक्स पड़ेगा। अगर मैंने शेयर 100 का खरीद के 500 में बेचा तो 400 रुपए का मुनाफा हुआ, उस पर टैक्स पड़ेगा, लेकिन डिविडेंड पे कोई टैक्स नहीं पड़ने वाला, इसलिए नो टैक्स ऑन डिविडेंड लिखा है, ठीक है ना बेटा। आगे बढ़ते हैं, मैनिपुलेशन ऑफ कंट्रोल हो गया, फिर है danger of over capitalisation. Danger of over capitalisation, मैं आपका रिवीजन करा रहा हूं, मैं आपको पूरा चीजें पढ़ा नहीं रहा हूं, याद रखना, जल्दी जल्दी रिवाइज कर लो क्योंकि परसों ही पेपर है। क्या आप चाहते हो मैं धीरे धीरे पढ़ाऊं और आपका आधा सिलेबस छूट जाए, आप पढ़ ही ना पाओ पूरा सिलेबस? रिवीजन करना है, दिन भर क्या कर रहे हो, पढ़ाई करो, पुराने वीडियोस बनाए हैं मैंने चालीस चालीस मिनट के, देखो ना जाके। बहुत बढ़िया।
चलो भाई आगे बढ़ते हैं। डेंजर ऑफ ओवर कैपिटलाइजेशन क्या होता है? जरूरत से ज्यादा फंड इशू कर लेना। अगर किसी कंपनी के पास जरूरत से ज्यादा पैसा आ जाए तो वो उसको इफेक्टिवली यूटिलाइज नहीं कर पाएगा, और जब पैसा इफेक्टिवली यूटिलाइज नहीं होगा तो शेयर होल्डर्स को इफेक्टिवली डिविडेंड नहीं मिलेगा, बिकॉज कंपनी प्रॉफिट उतना नहीं कमा पाएगी। अगर मेरे को 100 रुपए की जरूरत है और मैंने 500 ले लिए तो 400 रुपए जो मेरे पास एक्स्ट्रा पड़े रहेंगे उसका हम इफेक्टिवली इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे, तो 400 आइडल फंड्स खराब हो जाएंगे और उस पर हम उसके बराबर का रिटर्न नहीं दे पाएंगे। इसलिए कंपनी के लिए दिक्कत होती है। इसलिए कंपनी को उतना ही पैसा रेज करना चाहिए जितना पैसा वो इफेक्टिवली यूटिलाइज कर सके। बहुत बढ़िया, गुड हमजा। आगे बढ़ते हैं, उसके बाद क्या लिखा हुआ है, फिर है no trading on equity, no trading on equity. अब भाई किसी को पता है benefit of trading on equity क्या होता है? Benefit of trading on equity क्या होता है? Benefit of trading on equity क्या होता है, किसी को पता है क्या? किसी बच्चे को पता है ट्रेडिंग ऑन इक्विटी क्या है? वैसे तो यह टॉपिक हटा दिया गया था। Benefit of trading on equity क्या होता है, किसी को पता है? मुझे याद दिलाना। और ट्रेडिंग ऑन इक्विटी क्योंकि टॉपिक हटाया गया है इसलिए मैं लास्ट में एक बार आपको रिकॉल कर दूंगा, पढ़ा दूंगा। आज की क्लास का सबसे लास्ट टॉपिक होगा ट्रेडिंग ऑन इक्विटी। जिन बच्चों को समझ में नहीं आएगा मैं एकदम डिटेल में एग्जांपल लेके जो बुक में ही दे रखा है आपका वो पढ़ा दूंगा। ट्रेडिंग ऑन इक्विटी आपको याद दिलाना पड़ेगा बिकॉज सिलेबस में नहीं है, लेकिन फिर भी पढ़ा देंगे। ठीक है भाई, चलो आगे बढ़ते हैं और फोर्थ पॉइंट पर आते हैं। फोर्थ पॉइंट होता है कॉस्टली। कॉस्टली का मतलब क्या है? अगर आप मार्केट में पैसा इक्विटी शेयर से रेस कर रहे हो तो इसका बड़ा लीगल फॉर्मेलिटीज होती हैं। आपको शेयर्स मार्केट में इशू करने के लिए प्रोस्पेक्टर इशू करना पड़ता है, उसकी पब्लिकेशन रेस करनी पड़ती है, सेबी को फीस देनी पड़ती है, प्रमोटर्स को पैसे देने पड़ते हैं, तो काफी कॉस्टली अफेयर होता है। ठीक, बात समझ में आ गई? चलो, तो कॉस्टली प्रोसेस होता है। फिर है इनफ्लेक्सिबल। इनफ्लेक्सिबल, इनफ्लेक्सिबल का मतलब क्या है? हम जितना चाहें उतना पैसा नहीं रेस कर सकते हैं। अगर हमारी लिमिट ऑथराइज शेयर कैपिटल की लिमिट 10 लाख रुपए है तो हम 10 लाख तक के ही शेयर्स इशू कर सकते हैं। अगर हमें 15 लाख की जरूरत पड़ गई तो हमें ऑथराइज कैपिटल का बढ़ाना पड़ेगा सेबी में एप्लीकेशन देके। तो ये रिजिड प्रोसेस है, फ्लेक्सिबल नहीं, जितना मर्जी चाहे उतना पैसा नहीं रेस कर पाएंगे, जितनी ऑथराइज लिमिट है उतना ही शेयर्स हम मार्केट से इशू कर सकते हैं।
बहुत बढ़िया। अब आगे बात करने जा रहे हैं हम लोग, अब बात करने जा रहे हैं बेटा हम लोग इन्वेस्टर पॉइंट ऑफ व्यू से डिसएडवांटेजेस की। सबसे पहला क्या है? परपीचुएशन कंट्रोल बाय फ्यू। पहला क्या है? Control by few. अच्छा, देखने में तो आपको लगता है कि वोटिंग राइट्स मिल रहे हैं, लेकिन आप सभी से एक डॉक्यूमेंट साइन करा लिया जाता है कि आज से आपने बोर्ड ऑफ डायरेक्टर सेलेक्ट किया है let's say SHUBHAM JAGDISH को, और आज से SHUBHAM JAGDISH सारे शेयर होल्डर्स के बिहाफ पर डिसीजन लेंगे। तो कुछ लोगों को सेलेक्ट कर लिया जाता है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को सेलेक्ट कर लिया जाता है। एक्चुअल में वोटिंग राइट सबके पास होती हैं, लेकिन सबके पास होती नहीं है, क्योंकि पूरी कंपनी कुछ ही लोग कंट्रोल करते हैं, कंट्रोल बाय फ्यू। बात समझ में आ गई आपको? शाबाश। उसके बाद बढ़ते हैं और दूसरा पॉइंट है, दूसरा पॉइंट है हाई रिस्क। पैसे डूबने के बहुत ज्यादा चांस होते हैं। स्कैम 1992 देखा ही होगा तुमने। एसीसी का शेयर जिसने 9000 में लिया वापस से 300 रुपए का आ गया, तो ये लॉस हो गया। ठीक है ना मेरी बात? तो हाई रिस्क होता है, हाई रिटर्न भी है, तो पैसा डूबने के चांसेस भी उतने ही ज्यादा होते हैं। फिर क्या है? Unhealthy speculation. अनहेल्दी स्पेक्यूलेशन का मतलब शेयर्स के प्राइस खराब तरीकों से, खराब तरीकों से बढ़ाना या कम करना, उसे बोलते हैं अनहेल्दी स्पेक्यूलेशन। एसीसी का शेयर कितनी तेजी से बढ़ रहा था, वो बिकॉज ऑफ कंपनी के काम से नहीं बढ़ रहा था, बिकॉज ऑफ कंपनी की पॉलिसी से नहीं बढ़ रहा था, वो क्यों बढ़ रहा था? क्योंकि उसको अनहेल्दी तरीके से मार्केट में रेस किया जा रहा था उसका प्राइस। बात समझ में आ गई सभी को? समझ में आ गया? तो भाई यहां पर खत्म होता है इक्विटी शेयर्स का पूरा पूरा पोर्शन।